जै सचिदानन जीवन में जो भी कुल में जन्मा लेते हैं माबाप अपने को कुछ न कुछ धर्मा सिखाती है मंदिर में भी लेखे जाएंगे चलो पैसा हत्मे देते दालो बगवन के पेटी में कुछ धर्म के संसकार बच्पन से ही अपने मिलते हैं और अपने जीवन में बिजनेस है शादी हो गई बच्चे हैं वो तो वेवार होता ही है बगर जो अपने धर्मा करते हैं चलो पूजा पाठ किया, मंत्र किया सुब माला फिरादी बगवान जो घर में रखे हैं फोटो होगा कुछ मुर्ती होगी नामस्मरन करते हैं दिया जलाते हैं दो-पाठ मीट करके मान लेते हैं अपना हमारा धर्मा पूरा हो गया कोई लोग जादा भी करते हैं चलो सवध्या इस्वाम को जाएंगे संडे जाएंगे और सवध्या में भी चलो कुछ पढ़ाई किया जाब किया उसी कोई धर्मा मान लेते हैं हम तो दर्मिष्ट आदमी है, कोई लोग तो कंदमोल त्याग करते हैं, उसको धर्म मान लेते हैं, अरकत नहीं ओ करेक्ट है, गर वहाँ फुल स्टॉप रखने चाहिसा नहीं है, जीवन में फुल प्रगति जैसे मावीर भगवान पहुंच सके, कृष्ण भगवान पहुंच ज्यादास ज्यादा पुण्य बंधन होता है, कितने भी अच्छी भक्ति की धर्म किया, पुजा, पाट, मंत्र जाप, तो पुण्य बंधन होगा, पुण्य का फल आपको सौंसार में अच्छी वाइप मिलेगी, अच्छी अजबन मिलेंगे, अच्छी माबाब, बच्चे म मिलेंगे, धन्दा अच्छा मिलेगा, शरीर भी अच्छा मिलेगा, वर पुण्य काफल, सूख, संपति, शांती रहेगी जीवन में, मगर दूसरी लाइप में वापस अच्छा धर्म किया, तो वापस आगे आएगा, और अच्छी संपति होगी, ज्यादा पैसे होगे, तो पुण्य बानते हैं, थोड़ा बुरा किया पाप बानते हैं, पर मुक्ति नहीं मिलती, जो अपने मानते हैं कि इतना मंत्र, जाब, पाठ किया, मुक्ति मिलेगी, पर मुक्ति के लिए आगे का रस्ता है, यह गलत नहीं है, इसको गलत बोलेंगे तो फिर रमी खेलने चले जाएगा, चलो मजा करो, जो आखेलो, वो भी गलत है, और यह जितना शूब धर्मा बोला जाता है, स्वाध्याय भक्ति, मंत्र, जाब, पाठ, माला पिराना, उससे बहुत आगे जाने का है, यह कि तमाम मुल पुर्षों ने, कृष्ण भगवान हो गए, राम भगवान हो करे, माविर भगवान हो गए, अपने फॉलोवर्स के पास नामस्मरन नहीं कराया, इतनी माला फिरादो नहीं कराया, इतना शास्त्र पढ़ते रहो नहीं कराया, उन्हेंने अशे कुछ दिया, को वही बर्त में, उनके फॉलोवर्स आत्म ज्यान पाए, केवल ज्नान पाए मोक्षकति पाये जब प्रत्यास ज्यानी नहीं रहते तिर्थंकरो नहीं रहते बात में पीछे वाले आचरे महाराज सब धर्म की रचना करते हैं कि इतना मंत्र करो इतने शास्त्र पढ़ो इतने भक्ति करो उपवास आयंबिल एकादशी कि मुल पुरुष ने कभी योग वसिष्ठ में देखे राम चंदर जी के पास वसिष्ठ मुनि ने कुछ करिया काळ मंटर जाब नहीं करया मावीर भगवान ने भी गौत्तम सामी के पास कुछ मंटर जाब पाँथ नहीं कराए पिर भी अर्जुन के पास बंद कराया, लड़ाई बन नहीं करायी उसको ऐसा ज़्यान दिया ऐसा ज़्यान पाने के बाद सारी लड़ाई करते हुए भी कर्मा करते हुए कर्म द जशा अरजुन ने पराप्त की वोही बरत में मोक्स पराप्त किया मुलपुरुशों की बात बहुत अलग है और पिछे अपने पास जो आया धहर्म वो बहुत अलग प्रकार से आया है जहां आपने खड़े हैं वहाँ से मुलपुर्ँशों की बात तक पहुँचना है और जिवन का तमाम दुखों से मुक्ती जो गोल है अपना अपना ये सत्संग है अब जरूर अध्यात्म के लिए भी पूछ सकते हो धर्म के लिए भी पूछ सकते हो और जीवन विभार में भी कुछ confusions होंगे, problems होंगे तो उसका भी solution पूछ सकते हो ताकि अपना मूल गोल है तमाम दुखों से मुक्ति पानी तमाम कर्मबंदनों से भी मुक्ति पानी और जन्ममरण के चकर से भी मुक्ति पानी इनको दादा भगवान बोलते हैं वो खुद बताते थे ये शरीर वो तो एम पटिल नाम दिया गया है और दादा भगवान ये भीतर वाले रगट आत्मा उनको दादा भगवान बोलते थे और मैं खुद ज्यानी पुरुष हो खुद को कभी भगवान हूँ ऐसे नहीं बताया वो खुद को ज्यानी पुरुष बोलते थे 1958 में उनको ज्यान हुआ था सूरत स्टेशन पे ही बट नेचरली वो बोलते थे हमारे में भी करोद था, एहंकार था, ज्यान था ज्यान होने के पहले 58 के, बिफोर वन ओवर और ज्यान होने के बाद में मैं ज्यानी हुआ मुझे सारा आवरन तुटे और ब्रमान का रहश्य मुझे प्राप्त हो गया ये जगत की इसने बनाया कौन चलाता है आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है कर्मबंधन कैसे होते हैं कर्मों से मुप्ती कैसे हो पात सकती है तमाम जो वर्ल्ड के गुड़ प्रश्णों है अध्यात्मी प्रश्ण है और धर्म और व्यभार तो बाई प्रोड़क्शन में सब तमाम प्रकार के प्रश्ण उनके हल हो गए और उनको खुद को जो ज्ञान प्रकट हुआ उनकी विशेश्था तो यह थी कि हज़ार लोगों को ये ज्ञान बांट सके ये खुद बताते हैं कि मैं कोई नया धर्म स्थापन करने के लिए नहीं आया मैं कोई गुरू होने को नहीं चाहता हूँ मैं भगवान भी नहीं हूँ ये नया धर्म भी नहीं है नया संपरदाई भी नहीं है मुझे अत्मा का ज्यान मिला अत्मा का आनन बिला तो मैं बातता हूँ प्रशादी लेके यज़ आते हैं तिरुपती से तो सबको बातेंगे ऐसे बाटना है Maar मेरे पास जो आनन्द हुआ है जो जे सुख मिला है मुझे सबको सुख पहुचाना है खुद भगवान भी नहीं होते है, खुद गुरू भी नहीं होते है और शिष्य भी नहीं बनाते है यहां तो अपने दुखों से कैसे मुक्ति पाए उसके लिए जो भी प्रकार की आपके पन्फिजन्स होंगे तो जरूर पूछ सकते हैं दादा भगवान का जो उनको जो जो ज्ञान हुआ उसको अक्रम भी ज्ञान बोला जाता है यहने अध्यात्मिक ज्ञान उसका दो डिवीजन हो जाते हैं एक क्रमिक मार गए क्रम याने step by step step by step step by step जो आत्मसाक्षात कर पाना है तो step by step बढ़ते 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 आत्मसाक्षात कर पहुचना तो उसके लिए दो रास्ते हैं एक क्रमिक मार्ग है क्रम याने step by step step by step और दुसरा है अक्रम याने lift जैसा मार्ग है 2 रास्ते साुषाल में दया झ्यार के लिजी विधान्त भी बताया है विहंगि कामार्ग विहंग जणißt हैंज अटि जफ सहर प्रह्द एक पंचना और पिपली काईगर जय से चल के चल के सहर के वपर पंचना जयन शास्त्र में भी बताया क्रमा गत्मार्ग अक्रमागत मार्ग है तो त्याग, ध्यान, योग, साधना गुरू के आधिन रहके करते हुए धीरे धीरे आत्मसाक्षात कर पाना वो क्रमागत मार्ग है और ज्यानी की कृपा से ही आत्मसाक्षात कर पाना तो त्याग, ध्यान, योग, साधना के बिना कृपा से ही पाना वो अक्रमागत मार्ग है, कभी कबार ऐसा मार्ग खुला हो जाता है अफवाद मार्ग बोला जाता है तो नियम से तो क्रिमिक मार्ग ही है तब करो, त्याग करो, ध्यान करो करते करते आगे बढ़ो और ये कभी कबार ऐसा रस्ता कुलता है अपवाद मार गया जो अपवाद में ये प्राप्ति की लिए तो बेड़ा पार हो जाता है और ये विज्ञान की बाते हैं ज्यादा करके अपने प्रश्णों तरी से लेंगे ताकि संसार के प्रश्ण भी हल होते जाएंगे अध्यात्मीक धर्म के और साथ में अध्यात्मीक विज्ञान की बाते भी थोड़ी खुले होते जाएंगे बहुत बड़ा विज्ञान है बेजिक फंडामेंटल ये विज्ञान में बेजिक फंडामेंटल जो बोले वेरी बीगिनिंग के लिए इसमें दो ही चीज दादा जी ने बताया कि खुद कौन है सेल्फ को रियलाइज़शन करना चाहिए और ये करता कौन है कराता कौन है उसको समद लेना चाहिए इन दो प्रकार के ज्ञान प्राप्त करने से सुशार के बहुत प्रकार के प्रॉब्लेम सौल हो जाएंगे और बाकी तो आगे तो बहुत जानने के चीज़ है क्योंकि छोटी-छोटी बाते में भी अपनी बिलिफ तो कितनी प्रिकार की मान्यता आए गुश गय है ऐसे तो करना ही चाहिए वेवार ऐसे तो नही करना चेह, यह नहीं बॉलना चाहिए इसे के लिए इसे ही रहना चाहिए कितनी प्रकार की wrong belief है है तमाम wrong belief होसे भी आगे blunders है और blunders तूट गए बाद में दिरी दिर wrong belief भी छूट गई तो यथावत आत्मस्वरुप का अनुभव हो सकेगा यहाँ यहाँ यह नया धर्म नहीं है अगर तमाम प्रकार की अज्यान मन्यता से चूटना है रॉंग मन्यता उसे चूटना है यहने question answer इसके लिए है कि आपके भी जो मन में दुविधा है तो आप उचेंगे तो आपकी दुविधा कतम होते जाएंगी अध्यात्मिक समझ आपको आगे की मिलते जाएगी जै सचीदन में ग्णान लिधुतू निरुमा पास से बेवरश केला तो फिर मुझी थोड़े डाउट्स है आपतवारी मैं रीट करती हूं तो डाउट्स है कि जो हम लोग नान वीधी के पाद शुद्धात्म का जो लाक्ष होता है वो प्रतिष्ठात्मा क्या आप करता है? नहीं जो पहले आप क्या नाम है आपका? शुद्धि शुद्धि तह पहले आप मानती थिए मैं शुद्धि हूं, मैं शुद्धि हूं और रांग बिलिफ छूट जाती हो, छूट जाती है और मैं खुद कॉन हूं उसकी जागरती सुरुवति है और जो शुद्धि है वो प्रतिष्ठीतात्मा जो पिछले लाइक में प्रतिष्ठा के ती मुझे ये जाए — अभरव आंटा, आप जाए मुझे बैँ जाए — अँच्छे जाह ощущения जाया ऑख़ी जाए Morningatा प्रतिष्ठीता जाए — तो जाएमयद प्रतिष्ठीत्मा, मैं अभी नई मैन्यता like लाई, चाहिए जाए, जाएमय नियो आगτι नाप पर पहले जो Wrong Belief थी प्रतिस्टित्र आत्मा को वही Right Belief पकरता है व्यभार आत्मा बुला जाता है उसको व्यभार में जो मन्यता वर्ति थी मैं śuddhi हून और व्यभारावाला आत्मा उसको व्यभार की अज्यान वनेत्या चुट गई और निश्या की राइ ट मन्यता उसको शुरू हो गई प्रतिस्थिvos आत्मा तो व्यभार आत्मा ने जो चार्ज किया था वो अभी डिस्चार्ज ओरा है तो और नीरुमा ने बोला था कि प्रकृति किसी की खराब भी हो सकती है, किसी की अच्छी भी हो सकती है, तो पर ग्नान में तो आकर यही हम लोग को फीट करना है ना कि अच्छी प्रकृति हो कि किसी को दुख ना हो, अभी प्राई उस बात का होना चाहिए कि किसी को दुख तो वो भी तो एक अभीप्राई हुआ जब कि अभीप्राई तो रखने ही नहीं है नहीं मगर ये तो व्यभार के लोगों के लिए बताया गया है कि किसी को दूख न हो है ऐसे व्यभार करो मन से वानी से वरतन से इसके डूख नहोंगे और आपको ज्यान लेके बादिश्टन थे वह पांच अग्या बताईए्र। यूछ निकाल करो जो भी शायो खाते हैं अच्छा गुरा तो बुद्धी का नेन्र आ है जुछ बताती है। यह च्छा है यह बुरा है अग्यान दरष्टी से जो भी सहीं आते हैं इसको रागद्वेश बिना सम्मभाव से निकाल करो अच्छा पाइ इसका मतलब अगर हम लोग से गलती हो जाए तो निश्चय में होना चाहिए कि किसी को दुख नहीं होना चाहिए पर वो भी तो एक अभी प्राइए करता है अच्छा फाइल नवALL तो उसके पास तो तुम प्रति कमझाण जो गल्ति करते हैं उसके प्रति कमil करना है और ऐसे गल्ती नहीं करने कि शक्ती देड़ Dann सो वह ऊटतो एक अभी प्राई होई डादь प्रवाह, फम्रवाह को बोला जाता है? कि अए मार मिलखने विछ दुख दिया और विदो अज दूले पाल रहते के लिए अपना अपना बोलाग दीज दूलागै और बोलागै पोलना जै तो अजै बोलगाएंगे को दूला इस दूले अजाता है कि आप लिग डोड़ राप आप अपने शुद्धात्म पद में रहें के उसके पास clean कराते हो या अभीपराय नहीं बोला जाएगा अभीपराय तो अभीपराय तो अभीपराय देता है यह गलत है यह अच्छा बुरा अभीपराय नहीं होता है यह संभाव से निकाल करते हैं कि जैसे हम लोग फीड करते है किसी को दुख ना हो तो वह तो एक पॉजिटिव अहंकारी हुआ ना इसके पास कराना है तो दूसरे को दुख देने में हरकत नहीं ऐसा रॉंग अभीपराय रहेगा अच्छा व रॉंग अभीपराय को नेट्रल क्या परता देखो निरदोष देखो! यहानि दुसरे के मन वच्छनी काया जिस तरह हम लोग इस दुसर मन वच्छनी काया प्रभाव नी डालने चाहिए खुड के उपर प्रभाव और ना प्रभाव की जरूरत यह नहीं है, संभाव से निकाल करना है वो कोश मैं जिसको से पकड़ कर हम लोग को सील को सिखा प्रआपत कर रहा है वो रिलीटिव रिल बाल्टिव रिल अक्यला रिलेटिव नहीं है रिलेटिव से रियल में आने का रिलेटिव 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 रि यह पुरा करो और आत्मा की जागरती में आ जाओ यानि रियेटेव रियल से कैसे एपसुलिट रियल तक पहुचने का अच्छा रॉंग बिलीस और ब्लंडर से कैसे बाहर निकल के एपसुलिट रियल तुरुत के उबर आ जाने का और जब हम फाइल नंबर वन को जब अशात जागरती रखे वह तो थीयरी में आ जागया की यह मैंने उसको इतेल में डिटेल में स्टड़िक करना ज़िए इसमें तीन दिविजिकल बाड़ी है बीच मन बुद्धिचित अहंकार है और आगे शुदात्म है तो यह फिजिकल बाड़ी को जो पेइन होता है वो रिस्प है ओन्स視ुद आग छाहिए चाहिए अहंकार कि रङटेल में छुद गए हैंकार कि कि अ१रा इसोस के अवरी को दूढगए थि कäter और शुद्धिक उर्द हमानन देन है तो समझा तो अर अज़िकल दीर शुद्धान के तो अरगम के फाँ आगर तो दीर खेतो दीरक्ṣ के arenas कव fazer, इसको आप यफेक्ट बोला झाता है, और एक्वेक्ट का सफ्रिंग एहंकार को आता है, और आत्मा तो Bardzo पहुर सिर्फ जानने वाला है, कर यहंकार भीस में रहा विलिफ से खड़ा यह, रहा यह जाता है तो दुखा, जो suffering effect है, तो रहेगी, और नौर, वह रहेगा, suffering वाला चले जाएगा चित, जब suppose हाथ दुख रहा है, तो चित वहां पर रखके हम लोग को नाता दृष्टा पर मेरे, मतलब नौर किसक वहाँ पर सक दिलग में लोग doingैने का तु अधर मुझे, तो उधर में सो में से लेकर आता है तो पर मैंसेज लेकितों कि एतना दुख तो यह रहे प्ली उत्ष्छब्दियो क्या बनाती है, मुझे है दुख रहे वाला चित, हाज भूह बह। सकता है कितना दुपता है कभी शुरूआ कितना बढ़ रहा है कितना कम हो रहा है मगर एहंकार और बुद्धी यानि अग्यान मन्यता से सफरिंग आ जाता है जो उतनी जागरती रहे है कि एक शरीर को कहां से दुखा, कितनी बार दुखा, कब से सुरू हुआ, कहां तक बढ़ गया और इसको जानने वाला शुद्धात्मा मै हूँ, तो फिर बीच में सफरिंग खतम हो सकता है यहने वो वहनकार यहने रांग बिलेप, यहने बेगिनिंग में पांच आगया में सेट होते जाओ, धिरी दिरे आपकी जागरती बढ़ते जाएगी, तो यह एक जो वेदना है शरीर की उसमें भी आप अलग रख सकते हो जैसे होली लकडे जल रहे है तो देखने वाला जलेगा नहीं, वो दोनों पचास फुट दूर है, ऐसे शरीर की वेदना और आत्मा का ज्यान दोनों बहुत अंतर है दोनों, पर यह सामिप्य भाव इतनी नस्दिक में हो रहा है, ताकि वन्नेस लगता है पर सच मुझ देखे तो लकडे जल रहे हैं देखने वाला जलता नहीं है यह आप देखते हो कि यहां से सुरू हा इसको कुछ नहीं हो गया यही दुखता है और यहां से यहां ही तक दुखता है तो दिखाने वाला बाद में मान लेता है कि मुझे दुखता है तो मन्यता से यही सब वेदना भुगतनी पड़ती है या पहले जो मान्यत्या थे कि मुझे दुख रहा है अशी जागरुती मेला नहीं कि फाइल नमबर नहीं किसे दुखता है जानो और आप खुद कौन है उसको जानो कौन करता है और मैं खुद कौन हूँ उसको जानते रहो वही जागरती सेट करते हो कौन करता है और मैं खुद कौन हूँ तो जागरती से आने पांच आग्यमी जितनी रहोगे तो धिरे धिरे आपको अनुभव होते कि Snότε निकाल सामने वाले इंसान के मन का, कि हमारे मन का पहले बाद में अपनी भी करना तो पढ़े गाइघ सामने वाले चिल लाते रहे और अपने मन का संभाव से निकाल करनी ऐ भी गलत है जो भी पहले तक भाहर का bearings लाओओड़ा राश्त में खुद का सोलिशनला बहर संजोग नहीं है तो खुद की प्रकृति का निकाल करो और जैसे कि स्टैडिस के लिए चिछ उद्धी का होना अगर अगर जाज इतना ज्यादा हो अतना जल्दी पढ़ाई मतलब फास्ट हो जाती है लौन ज्यादा जल्दी होता है तो जिछ शुद्धी के स्टैपस क्या है क्योंकि कभी-कभी फिल्म देखी होती है तो वो ही आद आ जाती है शाहव कान देखा जाता है पढ़ाई के बगद तो स्टेप्स जहां मिदरस्टी दोस होता है उसको प्रतिकमन से दो डालो जित की जितनी शुति हो जाएगी तो अपने हाँ बड़ेगा दिपिका बुरे कर्म या शुशाइड और एक्सिदेंट के बाद आत्मा भूद हो जाता है जरे लिखान अचि टकेजरें आते है जितनी कार्म ऑपक्राइड एक्सिदेंट हो जाता हैं जितनी कार्म बड़ेगा साथ लृद की जाता है लें अद गैसेने चाहिए, दूझ समादियु Τיל अफेक्ष CRM मरुट्यू ऑगित शार्मुन व लास्ट कर्मु र連 अवकता ऑन मरुत्यूु की बुर्ले, विएकल रेदेते हैं बुद अनुप नियु लेन भूछ होनी कि भूछ अब भूछ भूछ शबदा है। भूछ भूछ यहा ही रहpu भूछ अब भूछ सबस्टाइब थिस्तव आपाजी लेधा विए लीगए कि अंबामाताजी दियुक दिस्फे में आपाजिए वोह बूत नहीं अगताओ मेड़ल जीजिट नहीं अगंड़ दुसरा बोड़ी मिला नहीं जब ऴोड़ी यह था अगर शग मैं ब्सकेस तो आगए जाए। रखती है तो बात मैं बूत्स अग्षान की एलिए। यह जाए जाए जाएं पाथल दूज जाएं जाएं ग।ख बोलते हैं तो आगएंड़ ए्षाफट मानि जाती हैं व्यांतर देव कम से कम 10,000 साल की तो इसकी लाइफ रहती है और वो अपनी दुनिया में है, मनुष्य को दुख करने के लिए नहीं आते है इस शब्द भूद बोला जाता है मकर सच मुझ भूद अलग है व्यांतर देव बोलते है जैसे सूर्य जोतिष्क देव है आंबा मताजी वाइबा बीव है धैसे व्यंतर देव रहते है और प्रेत है हो अभी नुक्सान कर सक्ता है और अपना हिसाव, क JASON प्रेट राग और देश के हिसाव पूरा करते है यसे प्रेट और देश का हिसाव पूरा करते है अभी दुख के लिढ़ करता है टो हो लिन आख भूर बोल Rede मेर करता है और ऊजग इसे कोतो हो सबस्थ, तो प्रतिकामून करना ऐसे हमाइब पुरी हमाइब जाता है आफिक स fighters चूश घर ज लिए्ट, फोर सबस्हितों यदर धर दरने कोईब ल licensing Board of प्रतिकामून के जरूब। और जादा बगवान अमारे साथ रहो, शक्ती दो संभाव से निकाल करने का है और क्या नाम बताया आपका? Dipika Dipika को होता है इसे कोद्धिका को इसक्वाग को डर होता है मैं तो शूद आतमा हूआ मैं अनंत्र शक्तिवाला हूँ, अनंत्र शक्तिवाला पचास बार बोलो सब पर प्रणू निकल जाएंगे डर के